सब्सक्राइब करिएगा थोट्स विकम सक्सेस यूटीब चैनल को और साथी जो बेल लाइकन है उसको भी प्रस कीजिएगा ताके हम जो भी वीडियो को अपलोड करें उसकी नोटिफेशन से आपको टाइम से मिल सकें दोस्तों आप सभी का मैसमारे थोट्स विकम सक्सेस मक्सद यह है कि जो भी आपको कुशन का वे है वो आप जान सकते हैं और साथी जो टफ वर्ट्स हैं उसकी भी मीनिंग समझानेंगे और साथी आपको ये भी पता चलेगा कि किस तरह पेपर पूचा जा रहा है अगरचे हम को कैसे इलमिनेट करते हुए सही आप्शन को चू पहला सवाल रहा पढ़ाते वक्त हासिल शुदा महारत हैं पढ़ाते वक्त हासिल शुदा महारत हैं महारत यानि स्किल जो पढ़ाते वक्त जो हासिल शुदा महारत कौन सी है इसमें ऑप्शन वन दिया गया है नोट लेना अप्शन टू तजजिया तजजिया के माने होते ह इच में compare करना analysis and option 3 मौममा बनाना यानि पहली सुलचाना option 4 नोट बनाना यहां पर आपको two options eliminate हो जाते हैं जिसके two option two and option three क्योंकि तजिजिया हैं पर कोई comparison नहीं है जरूत नहीं है and also पहलियों के भी जरूत नहीं है तो option two and option three ऐसे अब रहे option one and option four इसके English में आते हैं translation करेंगे तो note लेना यानि note taking and option four note बनाना यानि note making तो यहां पर पढ़ाते वक्त जो है हासिल शुदा महारत आकर note बनाना note making है सही option आकर option four note बनाना है हमेशा note बनाने में note making में जो है बच्चा active होता है जबके note taking में note लेने में passive होते हैं क्योंकि यहां पर खुद अपनी note खुद बना रहे हैं तो इसलिए हम पर active होते हैं note making सही है option four next सवाल रहा class में बोलने और सुनने की महारतों की जांच के दौरान इस गुफटगू को पढ़िए आप कैसे ता हर तालिब इल्मों की जांच करेंगे इस question के माने यह रहे के class में बोलने speaking के और listening के सुनने की जो स्किल्स हैं उसकी जांच के लिए आप नीचे की जो गुफटगू है उसको पढ़कर हर तालिब इल्मों को किस सरह जांच करेंगे मतालुख यानि related के तालुख रखने वालें के होते ही इसमें जो पहला तालिब इल्मों है वो ये कुछ जवाब दे रहें कि क्यों क्या हम बहस नहीं कर सकते हैं और दूसरा तालिब इल्मा इसे जवाब दे रहें ठीक है क्या मैं उससे कबड़ी से मतालुख बात कर सकता यहां पर दो स्टूडेंस ये गई हैं जो के डिफरेंट डिफरेंट आंसर्स दिये हैं दोनों की दोनों और उनको मदे नज़र रखकर आप नीचे के फूर आप्शन्स में से सही आप्शन्स को चुछ करना है कि आप उन्हें कि सरह जांच करेंगा आप्शन वन रहा तालिब इल्म दो सही है तालिब इल्म एक अपना जवाब सही तरह बयान नहीं कर पाता आप्शन टू तालिब इल्म एक सही है तालिब इल्म दो ने सही तरीख से जवाब नहीं दिया आप्शन 3 तालिब इल्म एक और दो दोनों ने सही जवाब दिया आप्शन 4 तालिब इल्म एक और दो दोनों ही ने गलत जवाब दिया सही आप्शन आकर आप्शन 1 है अगला स्वाल रहा तीसरा तह्यकी के मताबिख दर्जेल में से कोन सी सबसे एहम घर पर मबनी सरगर्मी प्री स्कूल बचों की मालुमात को बढ़ाने में माठो होती है उन के पढ़ने में काम्याबि के लिए सबसे एहम है तहकीक के माने होते हैं खोज लगाना असलियत मालूम करना और माउन के माने होते हैं मददगार साबित होना यहां पर इस कोशिन के माने ये रही कि तहकी के मताबिक जो है ऐसी कौन सी आक्टिविटी है जो के घर पर की जाए प्री स्कूल बच्चों के लिए उनके मालुमात नॉलिज को बढ़ाने में जो है मददगर साबित हो इसमें ऑप्शन वन दिया गया है बच्चों को नरसरी याद कराना उप्शन टू वालिदें स्कूल के बारे में बात करें उप्शन त्री वालिदें बच्चों को जोर से पढ़ाए उप्शन फोर वालिदें बच्चों को हुर्फित हिजी पढ़ाए इसमें रैम्स याद कराना बच्चों को जोर से पढ़ाना हुर्फित हिजी यह जरूरी नहीं है वाली दिन स्कूल के बारे में बच्चों से बात करें यह आप्शन सही है आप्शन टू नेक्स्ट सवाल यह रहा जब तालिब इल्म बुलंद आवाज से बुलंद आवाज में कोई मतबादिल माने वाले लवज को पढ़ता है जो के छुप छपा हुआ तो टीचर का सबसे मुनासिब जवाब होगा ए इसके माने यह है कि मतबादिल यानी बदलना चेंज करने वाले कोई स्टूडेंट है जो के बुलंद आवाज से कोई मतबादिल माने वाला लवज पढ़ता है जो के छपा हुआ नहीं है तो टीचर का सबसे मुनासिब जवा पाना जारी रखने के लिए कहेगा Option 3 गलती पर टोकेगा और सही लवज के तलफुस को जोर से पढ़वाएगा Option 4 दोनों लवजों को लिखाएगा और तालिब इल्म से उस लवज को तलाश करने के लिए कहेगा जो के मतन में है Correct Option रहो Option 2 अगला सवाल रहा किसी की नखन ना करके अपनी असलूप में लिखना कहलाता है असलूप यानि अपने तरीखे में अपने तरीखे तर्द में लिखना कहलाता है Option 1 अपसानवी Option 2 मॉकालिमा Option 3 तखलिखी And Option 4 खत इस में सही Option आपकर Option 3 है तखलिखी जो के क्रियेटिविटी के जरिये अपने तरीखे से लिखना तकलिखी कहलाता है अगला सवाल रहा कौन सा आमोजिशी इलाखा गौर फिकर के अमल को बढ़ाता है अप्शन वन याद करना अप्शन टू समझ अप्शन तरी अंदाज खदर अप्शन फूर इतलाख इतलाख के माने होते हैं अप्ली केबल करना अप्ली केबल आमोजिश के माने होते हैं सिकाई या भिर पढ़ाई ऐसा कुंसा सिकाई या पढ़ाई वाला इलाखा है जो गवर फिकर के अमल को बढ़ाता है तो इसमें सही आप्शन आकर आप्शन 3 है अंदाज खदर नेक्सट सवाल रहा किसी खास जबान के गुरूप के बोलने वालों की खुसूसियत है ऑप्शन वन तलाफस की अदाईगी का अंदाज ऑप्शन टू लहजा ऑप्शन त्री जोर ऑप्शन पूर आवाज इसमें सही आप्शन आकर ऑप्शन टू है लहजा नेक्स्ट सवाल रहा आमोजिश के तजरुबात को पेश करने का सबसे ज्यादा अच्छा जरिया कौन सा है आमोजिश यानि सिकाने का तो इस तरह एक टीचर आमोजगार के माने होते हैं एक teacher के तो इस तरह एक आमोजिश के तज़रुबा जो experiments होते हैं उसको present करने का सबसे अच्छा जरिया कौन सा है तो इसमें सही option आकर field trips है जिसके जरिये एक अच्छा present जो भी experiment तज़रुबात हैं उसको पेश करने का एक अच्छा सा जरिया आकर field trips है जिसमें बच्चे खुद भी सीखते हैं ज्यादा तर इन तीनों के जो के नमुने और चार्ट के जरिये अभी टेलिविजन्स के इनके त्रू जो है एक बहतर से सीखते हैं field trips में नेक्सर सवाल रहा एक शक्ष सिनमा हाल में आपके पीचे बैठा हुआ मुबाइल फोन पर बात कर रहा है और आप उसे मुबाइल पर बात करने के लिए मना करना चाहते हैं इन्तिखाब कीजिए कि आप उसे किस तरह दर्खौस्त करेंगे इन्तिखाब यानि सेलेक्ट ना करें आप्शन 3 महरबानी करके क्या अपना फोन बंद नहीं कर सकते आप्शन 4 क्या आपके लिए मुम्किन होगा कि उस मुबाइल फोन को यहां इस्तिमाल ना करें इसमें सही आप्शन आकर आप्शन 2 है निक्स्ट सवाल रहा दर्जेशल मेंसे कौन सी मुबस्र तहरीर में शामिल है तहरीर यानि लिखना जबके तखरीर होते हैं उसके आपोसिट के बोलने के मुबस्र यानि एफेक्ट्यू तहरीर में राइटिंग में शामिल है जाप की जाँच एडिटर को ख़द आप्शन 2 साँख ए उम्री और बीती आप्शन 3 इनसाइकलो पीडिया मजामीन डाइग्रामस और डाइग्रामस और आप्शन 4 न्यूज रिपोर्ट निसाब इसमें जाप की जाँच एडिटर को ख़द जो है मौसर तहरीर में शामिल ह ओप्शन 1 صही रहा आँच स्काimet निकस्ट ऩे सवाल रहा एक मौजू का जुमला बताता है ओप्शन 1 मजामीन का मर्कजी खयाल स्कार ख़द देली अनवान एक मौजू का जिम्ला बताता है उप्शन ट्री इसमें सही उप्शन है जो के पेरिग्राफ का मरकजी ख्याल बताता है उप्शन ट्री सही रहा नेक्स्ट सवाल रहा तल्बा को दुनियान से महुबत करने और पुर अमन मस्तखबिल के तसओर यनि कॉंसेप को फरोग देने और एक दूसरे का ख्याल रखने की तरगीब देना तालिम डैश है यनि इस तरहा तरगीब देना कोंसी तालिम कहलता है फासिलाती तालिम उप्शन टू अदभी तालिम उप्शन त्री पेशवाराना तालीम आप्शन 4 एकदार की तालीम फासलाती तालीम यानि डिस्टेंस एजुकेशन अद्बी तालीम भी नहीं है और आप्शन 1 भी नहीं है पेशवाराना तालीम भी नहीं है किसी पेशे से मुतालुख खाप उसको एजुकेट नहीं कर रहें किसी स्टूडेंट को इसमें सही आप्शन आकर आप्शन फूर है वैलियूस ओफ एजुकेशन ओफ वैलियूस जो के एकदार की तालीम नेक्स्ट सवाल रहा किसी दूसरे मतन से ना मानूस अलफास के मानी तलाश करना महारत है मतन यानी किताब की जो असली अबारत होती है उसको कहते हैं कौन सी स्किल है तो इसमें option 1 रहा सुनना, option 2 बोलना, पढ़ना, option 3 पढ़ना and option 4 लिखना इसमें सही option आकर option 3 है जो के पढ़ना मानी तलाश कर रही है तो skill जो है वो आकर पढ़ना है option 3 आखरी सवाल रहा जो आप अकबार में एक खास इश्टियार गवर से पढ़ते हैं तो पढ़ने की हिकमत अम्ली है, यानि किसी अकबार में जो इश्टियार है आउटिकल है उसे गवर से पढ़ते हैं तो पढ़ने की हिकमत अम्ली कुन से है, option 1 इर्थेकास इर्थेकास के माने होते हैं, मरकूस करना, या एक जगा इखटा करना या फिर option two जाइजा लेना जाइजा, option three तौसी, शुदा वसात and option four, सरसरी इसमें option one and option four बिल्कुल गलत है जबके इर्तिकास के माने जो है इखटा करना आप इखटा नहीं कर रहे हैं और सरसरी भी नी, इसमें सही option आकर option two है जाइजा लेना जाइजा दोस्तों यह रहाज का हमारे वीडियो जिसमें हमने बहुत सारे मीनिंग्स भी जाने हैं पहले आप अच्छे से सवाल को पढ़िएगा और तब सवाल को पढ़ते ही तो आप डिरेक्ली सवाल का जवाब आता है तो आप डिरेक्ली जाकर उसको टिक कर सकते हैं या भी आपको उस सवाल का जौब नहीं पता है तो आप उसको उस सवाल से रिलेटेड चंद को चंद ऑप्शन को पहले इल्मिनेट कीजिएगा तब जा कि आप सही हांसर टिक कर सकते हैं I hope so guys कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो पसंद आया होगा मालूमात मिले होंगे आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा और कॉमेंट कीजिएगा कैसा लगा और सांथी आपके दोस्तों के साथ शेर भी कीजिएगा कोई नए हैं तो जोर से चानल को सब सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रस कर लीजिएगा जल्दी मिठते हैं कखले वीडियो में शुक्रिया